नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के साथ में तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। देखिए ये हमारा एससीएस डेली क्विज चैनल है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trust channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं 15 जुलाई का current affair हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में UPSC और अदर स्टेट पीसी एग्जामिनेशन के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का हमारा सेशन। देखिए UPSC का 25 जुलाई से और EPFO का आज यानी 15 जुलाई से जो है हमारा आखिरी पेड ग्रुप चालू होने वाला है। ज़्यादा जानकारी के लिए eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे आप लोग कॉल कर सकते हैं। हमारे जो सोशल मीडिया के हैंडल्स हैं उसमें इंस्टाग्राम पे हम पेड पीडीएफ भी देना चालू कर दिया हमने, study for civil dot services, Telegram पे only current affairs, study for civil services और ओनली UPSC आप लोग जो है सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे ये फ्री चैनल्स हैं। आज के हमारे जो बेहतरीन टॉपिक प्रीलिम्स और मेंस में आ सकते हैं, देखिए पहला है Kesaria Buddha stupa. ठीक, ये स्तूपा क्या है, किससे संबंधित है, सारी चीजें देखेंगे। भारत की तिब्बत की नीति क्या है, कच्छ के रण में भारत का सबसे बड़ा solar park बनने जा रहा है। और Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana, ठीक, Pradhan Mantri Garib Kalyan योजना एक अलग है, उसमें अन्न योजना वाला जो है फूड security संबंधित है, कोविड के बाद ये चालू हुई थी, कोविड के पहला लॉकडाउन जो लगाया गया था। और जो है आखिरी टॉपिक है हमारा आरबीआई का Retail Direct Scheme, ये क्या चीज़ बताना चाह रहा है, क्या चीज़ बेनिफिट देना चाह रहा है, सारी चीज़ देखेंगे। हमारा जो इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण दिवस है 15 जुलाई को जो होता है वो है विश्व युवा कौशल दिवस यानी कि यूथ स्किल्स डे। ठीक, पहला देखिए जो हमारा टॉपिक है Kesaria Buddha stupa. कंटेक्स्ट यहाँ पर यह है कि जो वर्ल्ड का फेमस के, Kesaria Buddha stupa है ईस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट में, चंपारण में दो डिस्ट्रिक्ट हैं, वेस्ट चंपारण जो है वो यूपी से जुड़ा हुआ है। तो ये वाला जो है अभी क्या हुआ, यहाँ पे वाटर लॉग हो गया, फ्लड आ गया था आपका, जो हैवी रेनफॉल हुई कैचमेंट एरिया में गंडक रिवर में, ठीक, जो आपकी नेपाल में, तो उसकी वजह से यहाँ पे वाटर लॉगिंग हो गई, मतलब काफ़ी जो है जल ग्रहण हो गया। ठीक, कौन कौन सी नदियाँ जैसे ये नेपाल वाली से आती हैं, गंडक, बूढ़ी गंडक, कोसी, ये सारी सीरी। ठीक है, और देखिए यहाँ पर क्या है कि केसरिया स्तूपा बुद्धिस्ट से संबंधित स्तूपा है और ये पटना से मतलब 110 किलोमीटर है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे पहला कंस्ट्रक्शन जो इसका हुआ था स्तूपा का, वो थर्ड सेंचुरी बीसीई में हुआ था, समझ रहे हो? मतलब कि जो है आपका अभी क्या चल रहा है, ये 2021 एडी चल रहा है, ठीक। इससे पीछे आओगे जीरो आएगा, फिर उसके पहले जो जाएगा वो बिफोर कॉमन एरा जो है जिसको बोलते हैं थर्ड सेंचुरी वाला होगा, ठीक। केसरिया स्तूपा जो है ये काफ़ी 120 मीटर ऊंचा मतलब सरकमफ्रेंस में है, ठीक ऐसे, और आपका जो है 104 फीट ऊंचा है, ठीक है। ये देखिए इसकी पिक्चर है, काफ़ी बढ़िया है। और ये देखिए एक्सकवेट किया गया था, ठीक, बना किससे है, ईंटों से बना हुआ, और बहुत ही थिन लेयर इसमें जो है मड की लगी हुई है, बहुत ही पतली परत जो है मिट्टी के गारे की लगी हुई है, ठीक। जो लोग गारा नहीं समझते हैं, देखिए कि मतलब ये है मड है आपका, उससे बना होता था। जैसे आज हम लोग ईंटों के बीच में सीमेंट लगाते हैं, वैसे पहले जो है क्या होता था, मड लगाते थे, ठीक। और ये जो है 1998 में डिस्कवर्ड किया गया था आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के द्वारा किया गया था, एक्सकवेट किया गया था। मतलब ये जो है पहले मिट्टी के नीचे था, फिर इसको बाहर निकाला गया एक्सकवेट करके। और ये नेशनली प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है हमारा बिहार में, पूरी दुनिया में जो है इसको रिकॉग्निशन मिली हुई है। अब देखिए बुद्ध जी जो थे हमारे, उनके जो है प्रीवियस बर्थ में ये कहा जाता है कि ही रूल्ड एज चक्रवर्ती राजा बने थे ये, ठीक। चक्रवर्ती होता था, अश्व अश्वमेघ होता था, ठीक है ना, आपका वाजपेय होता था, ये सब के बारे में कमेंट करके बताइएगा। तो चक्रवर्ती जो है ये यहाँ पे राजा थे ऐसा बोला जाता है बुद्धा जी के प्रीवियस बर्थ में। और प्रीवियस बर्थ के बारे में किसमें बताया गया, जाटक्स में, ठीक, जटाकास भी बोलते हैं, जाटक्स में, जटक भी बोलते हैं इसे। तो यहाँ पे जो है आपका स्तूपा पे प्रदक्षिण पाथ भी बना हुआ, मतलब वो एक होता है ना कि रिवॉल्व करने के लिए वहाँ पर। और ये जो स्तूपा है आपका, यहाँ के लोगों के द्वारा ये राजा बैन का देवरा के नाम से जाना जाता है। और इसको जो है बिल्ड किया था लिच्छवी जो थे वैशाली के, उन्होंने बिल्ड किया था इसे बिफोर द बुद्धा अटेन निर्वाणा, मतलब बुद्ध जी के निर्वाणा के अटेन करने से पहले जो है इसको किया था उन्होंने, बिल्ड कर दिया था। और ये लार्जेस्ट साइट है ऑन दिस बुद्धिस्ट रूट, ठीक है, बुद्धिस्ट रूट जो है इस पे लार्जेस्ट साइट है। इसके बारे में फाहिन, देखिए कुछ चाइनीज पिलग्रिम्स भी आए थे जो जानने के लिए क्या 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 है कैसे नहीं, तो फाहिन आए थे, उन्होंने फिफ्थ सेंचुरी में, उन्होंने इसके बारे में बताया है, अपनी डायरी में लिखा है। और वहीं वहीं जो है ह्यून सांग, ह्यून सांग जो है ये आपके हर्षवर्धन जी के टाइम के में थे, सेवन सेंचुरी में, उन्होंने भी इसको बारे में लिखा है अपने ट्रेवल ब्लॉग में या फिर लॉग में, ठीक। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है भारत की तिब्बत नीति। अब देखो क्या है, आपको पता है कि तिब्बत को तो जो ये देखिए, ये तिब्बत एक्चुअली में ऐसा था, ठीक, भारत देखिए ये है पूरा, और तिब्बत से हमारी बाउंड्री होती थी, चाइना से तो बाद में हुई है, ठीक, लेकिन जब चाइना ने इसको कर लिया और फिर बाद में रिकॉग्नाइज भी कर लिया, अभी देखेंगे इसमें। तो यहाँ पे क्या हुआ है, अभी कंटेक्स्ट ये है कि दलाई लामा जी का बर्थडे था, तो जो है चाइनीज़ सोल्जर आ गए देमचौक में, जो ईस्टर्न लद्दाख है हमारा ये वाला एरिया, तो ईस्टर्न लद्दाख में वहाँ आ गए पोस्टर बैनर और लेके और, और जो है प्रोटेस्ट करने लगे कि जो है दलाई लामा जो कि एक तरीके से तिब्बत जब हमने चाइना ने जो है अधिग्रहण कर लिया, नेहरू जी ने इसको जो है मान्यता भी दे दी, हाँ ठीक मान गए उन्होंने कि भैया तिब्बत जो है चाइना का ही एक वो है रीजन है, ठीक। उसके बाद दलाई लामा ने वहाँ पे तिब्बत में जो है प्रोटेस्ट चालू किया, करना चालू किया चाइना के खिलाफ। तो वहाँ पे चाइना वालों ने थोड़ा एग्रेशन दिखाया, वायलेंस करने लगे, तो दलाई लामा और कई सारे रिफ्यूजीज जो हैं वो भारत में आ गए, भारत में भाग के आ गए एज ए रिफ्यूजी। और फिर जो है क्या हुआ, नेहरू जी ने जो है उनको शरण दे दी और उनको जो है तिब्बत की जो है गवर्नमेंट इन एग्जाइल का दर्जा दे दिया, मतलब कि तिब्बत के बाहर रहते हुए वहाँ पे इनकी गवर्नमेंट भारत में रहते हुए बनाई उन्होंने, और वहाँ से फिर प्रोटेस्ट करने के, तो इसी बात पे ही फिर हमारी उन्नीस सौ बासठ में जो है चाइना ने हमारे ऊपर अटैक कर दिया था, ठीक। और देखिए यहाँ पे यही बताया जा रहा है कि भारत की तिब्बत नीति क्या रही है। पहले जो है हमारी एक्चुअल में जो बाउंड्री थी वो तिब्बत से ही थी, फिर बाद में चाइना ने इसको जो है अधिग्रहण कर लिया। 1914 में, ध्यान से सुनिएगा, 1914 में जो है आपका तिब्बत चाइना वाले, और उस समय तो भैया ब्रिटिशर्स थे, ब्रिटिश इंडिया था, तो सिम, शिमला जो है कन्वेंशन हुआ, शिमला सम्मेलन हुआ, वहाँ पे ब्रिटिश ब्रिटिश इंडिया वाले और ये तीनों लोग बैठे, और ये कहा जाता है कि चाइना ने और तिब्बत ने साइन कर दिया था कि बाउंड्री कैसे क्या बनाई जाए, ठीक। लेकिन बाद में जब चाइना को मिल गई आज़ादी, ठीक है, 1950 में, फिर उस इन्होंने क्या किया, चाइना को आज़ादी मिली 1948 में ब्रिटिशर्स से, बाकियों से, ठीक, तो क्योंकि वहाँ पे चाइना में बहुत सारे लोगों ने अपना जो है वो बना रखा था, स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बोलते थे, वर्ल्ड history पढ़ोगे आप तो उसमें मिल जाएगा आपको। तो 1950 में फिर इन्होंने क्या किया आज़ाद होने के बाद 1948 के, कि इन्होंने पूरा चाइना को जो है घेर लिया, कब्जे में ले लिया, और फिर इन्होंने तब ये कहा कि ऐसा है हम शिमला कन्वेंशन और ये मैकमोहन लाइन जो है दोनों ये भी अलग से बनाई गई थी, ठीक है, आपका शिमला वाले से तो जो है लद्दाख वद्दाख वाली बनाई गई थी, मैकमोहन लाइन वाली आपकी जो इधर भूटान और इधर सारी जो जा रही है। फिर उन्होंने चाइना ने कह दिया ये हम इन सब इसको नहीं मानते हैं, यहाँ तक कि शिमला वाले में तो उन्होंने कहा कि हम तो पार्टी नहीं थे, आपने तो तिब्बत से बात करी थी और तिब्बत अब है नहीं, अब तो तिब्बत कुछ है ही नहीं, चाइना है सब कुछ, ये वाली बात है। फिर उन्नीस सौ चौवन में क्या हुआ, तिब्बत को जब भारत ने भी रिकॉग्निशन कर लिया कि तिब्बत हाँ ठीक भैया चाइना का ही हिस्सा है। फिर उन्नीस सौ उनसठ में जब वहाँ पे प्रोटेस्ट चालू हुआ तो दलाई लामा जो है फिर वो छोड़ के भारत में आ गए, और भारत में आके नेहरू जी ने जो उनको शरण दे दिया और तिब्बत की गवर्नमेंट जो है एग्जाइल में बना दी, ठीक, उनकी निर्वासन में तिब्बती सरकार की स्थापना में मदद भी की थी, इसी पे ही जो है लड़ाई हो गई। अभी क्या हुआ, अभी के टाइम पे अगर वापस आए 2014 में जब मोदी जी की जब गवर्नमेंट आई तो उन्होंने जो है एक जो तिब्बत गवर्नमेंट इन एग्जाइल है इंडिया की, उसके लोबसांग सांगे नाम से उनको बुलाया था जब शपथ ग्रहण करनी थी, लेकिन 2019 में नहीं बुलाया क्योंकि काफ़ी पीछे काफ़ी बवाल भी हो गया था और डोकलाम इशू वो सारे सारे, और साथ ही साथ अभी जो है कुछ इनफॉर्मल अनौपचारिक जो है सबमिट होनी थी इंडिया की चाइना के साथ में, तो इन्होंने नहीं बुलाया, ठीक, ताकि स्मूथली याली हो जाए, सबमिट हो जाए और हम लोग बातचीत करके सुलझाएं। तो शिफ्ट हुआ चाइना की, मतलब इंडिया की तिब्बत पॉलिसी में काफ़ी शिफ्ट हुआ। अब खाली प्रतीकात्मक पहलुओं पर ही केंद्रित है। अगर आप वैसे देखा जाए, आप जाओगे अगर ना धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में, वहां जाओगे देखो तिब्बतों ने पूरा अपना पार्लियामेंट सब कुछ बना रखा है। भारत ने बहुत मदद करी है। भारत की जो रिफ्यूजी पॉलिसी जो है, आप वैसे देखो तो रिफ्यूजी जो कन्वेंशन है हमारा, उसको भारत ने कभी साइन नहीं किया, ठीक। लेकिन अगर आप वैसे देखो, कहते हैं ना कि कथनी और करनी वाली, करनी में अगर देखा जाए तो भारत ने रिफ्यूजियों को पूरे दुनिया से, मतलब जो है एक उसका एक एग्जाम्पल है, तिब्बत वालों को शरण हमेशा दी है, ठीक। तो ये वाली चीज़ है। और आज का क्वेश्चन भी एक्चुअली रिफ्यूजी से ही संबंधित है, इसलिए मैंने थोड़ा आपको हिंट दे दिया, पहले मैं पढ़ा चुका हूँ ये वाली चीज़, ठीक। भारत के कच्छ के रण में जो है भारत का सबसे बड़ा जो है आपका solar park बनने आ रहा है। कौन बना रहा है भैया? एनटीपीसी। एनटीपीसी ने अपनी एक सब्सिडरी बनाई है, उसका नाम है एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड, ठीक। आपका जो है अक्षय ऊर्जा वाली एक जो है सब्सिडरी बना दी है, सौ प्रतिशत इसको ओन कौन करता है? एनटीपीसी करता है। और एनटीपीसी से अभी हम लोगों ने पीछे पढ़ा भी था, ये बासठ जो है गीगावाट, करीबन बासठ गीगावाट जो है 2025 तक जो है बनाना चाहते हैं, किससे? अक्षय ऊर्जा से, यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी से। और अभी एनटीपीसी को जो है गो थ्रू मिल गया है भैया, गो हेड मिल गया है, किससे? जो आपका मंत्रालय है न्यू और रिन्यूएबल एनर्जी से, कि आप सेटअप करो सैंतालीस सौ पचास मेगावाट का ये सोलह वाला पार्क। कहाँ पर हो रहा है ये? जो सबसे बड़ा ये solar park बनेगा Rann of Kutch के खवाड़ा गुजरात में, ठीक। ये ध्यान रखना, ये पूछ सकता है अलग से। और जो रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड है एनटीपीसी का, इसको 12 जुलाई को जो है इनको गो हेड मिल गया है। Ultra mega renewable energy park बनाएंगे, solar park जो बनाया जाएगा, ठीक। स्कीम इंडिया का लार्जेस्ट होगा। और जो है इसके अलावा ग्रीन एनर्जी पोर्टफोलियो जो है अपना एनटीपीसी बढ़ा रहा है। एनटीपीसी देखिए ज़्यादातर क्या है, कोयले से बनाता है, वाटर से बनाता है आपका, ठीक, और आपका जो है गैस के थ्रू जो है पावर जनरेट करता है। अब हमारा इंडिया का सबसे बड़ा पावर जनरेटर है ये, लार्जेस्ट, ठीक। और ये सिक्सटी गीगावाट जो है रिन्यूएबल एनर्जी के थ्रू जो है बनाना चाहते हैं ऊर्जा को, वो 2032 तक। अभी जो फाइनली, अभी जो करंटली इनकी जो कैपेसिटी है पावर जनरेट करने की एनटीपीसी की, वो कितनी है? गीगावाट, छियासठ गीगावाट। सत्तर पावर प्रोजेक्ट हैं इनके, और एडिशनल जो है अभी अट्ठारह अंडर कंस्ट्रक्शन है, ठीक। जो एनटीपीसी आपका रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड है, ये जनरेट करेगा ग्रीन हाइड्रोजन, ठीक, ताकि कमर्शियल स्केल पर ग्रीन हाइड्रोजन को जनरेट करेगा ताकि इस पार्क यानी solar park में इसको मदद मिल सके। कुछ और जो कार्य कर कर रहा है आपके एनटीपीसी जो है वो क्या क्या उसने किया है, देखिए एक एनटीपीसी ने इंडिया का लार्जेस्ट, ये भी एक देखिए फैक्ट है, ध्यान रखिएगा, इंडिया का लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर 10 मेगावाट का इन्होंने बनाया कि कहाँ पर जो जलाशय है, रिजर्वायर है, Simhadri thermal power plant Andhra Pradesh में, उसका जो रिजर्वायर है वहां पे फ्लोटिंग, इंडिया का लार्जेस्ट फ्लोटिंग 10 मेगावाट का सोलर प्लांट इन्होंने बनाया, ठीक। अब इसके अलावा देखो क्या कर रहे हैं ये कि 15 मेगावाट का, उससे बड़ा हो जाएगा ये, ठीक है, जो पहले अभी हम लोगों ने देखा सिम्हाद्री वाला, ठीक, तो अब उसको अगस्त 2021 तक ये कमीशन कर देंगे। और 100 मेगावाट जो है आपका फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट जो है 100 मेगावाट का फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट, ये सबसे बड़ा है। अब हो जाएगा आगे रामागुंडम थर्मल पावर प्लांट के जो है आपके रिजर्वायर में बना रहा तेलंगाना में, ठीक, एडवांस स्टेज में है। एनटीपीसी आपका रिलायंस, ये रिलायंस की बोल रहा हूँ, एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड जो है अभी इन्होंने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग भी साइन करी थी लद्दाख के साथ में और Ladakh autonomous hill development council के साथ में, ताकि वहाँ पे ग्रीन हाइड्रोजन और deployment of fuel cell electric vehicle जो कि हाइड्रोजन चलते हैं, इनको जो है बसेस चलाएंगे, एफसीईवी की बसेस और ग्रीन हाइड्रोजन चला जो है जनरेट करेंगे वहाँ पर, ठीक। एमओयू किसके साथ किया है? लद्दाख के साथ में। और इसकी वजह से जो है एनटीपीसी का पहला सोलर इंस्टॉलेशन जो है आपका लेह लद्दाख में हो गया है। सोलर ट्री वहाँ पे लगाए हैं, सोलर कार पोर्ट लगाए हैं एनटीपीसी ने, ठीक। एनटीपीसी देखो आपका देखा जाए तो ये कंपनी है, गवर्नमेंट के द्वारा ओन्ड है वो बात अलग है, लेकिन कंपनी है। और जो कंपनी होती है ना वो स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं होती। कोई सर, कोई पूछ रहा था कि सर ये स्टैट्यूटरी बॉडी है क्या? नहीं नहीं यार, ये तो कंपनी है ना, जो कंपनीज एक्ट है उसके अंतर्गत ये रजिस्टर कराया है इसने एज ए कंपनी। 1975 में ये फाउंडेड हुआ था। और जो है देखिए NTPC Ramagundam thermal power plant, इसी में अभी क्या होने वाला है, सबसे बड़ा जो है फ्लोटिंग सोलर प्लांट बन जाएगा। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana. अब यहाँ पे क्या हुआ है कि उत्तर प्रदेश पे फोकस करते हुए दिखाया गया है कि 109.33 लाख मैट्रिक टन, ठीक, जो गरीब लोग हैं, जो दुर्बल लोग हैं, उनमें जो है फूड से संबंधित, जो खाद्य सुरक्षा से संबंधित जो है यहाँ पे ग्रेन्स बांटे गए हैं आपके 5 किलो, ठीक, 5 किलो में जो है 3 किलो जो है आपका वीट है, गेहूं है, 2 किलो जो है आपका राइस है, वहाँ केवल खाने पीने के अनुसार ये बटा गया है। इसके अलावा 1 किलो जो है आपका कोर सीरियल या फिर जो है दाल वाल दिया गया, अभी इसको कंफर्म करूंगा, ठीक। तो ये चीज़ है। और बेनिफिशियरी जो उत्तर प्रदेश में जिनको जो है सहायता मिली है इस वाली स्कीम के ज़रिए, वो चौदह दशमलव सात एक करोड़ पर्सन है, ठीक? और काफ़ी पैसा भी यहाँ पे खर्चा किया गया है, देख रहे हैं, चालीस हज़ार करोड़ करीबन। गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया पूरी कॉस्ट इसका बर्डन ले रही है, जो उत्तर प्रदेश में यहाँ पे दिया जा रहा है, फ़ूड सब्सिडी हो गई, उस खाने को जो है, खाद्य को जो है ट्रांसपोर्ट करना हो गया, डीलर का जो मार्जिन होता है, ठीक, कोटेदार जो होते हैं, जो राशन शॉप चलाते हैं, वो सब डीलर जो होते हैं, उनको मार्जिन भी सब कुछ जो है गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया इसका जो है वो कर रही है। Free of cost state government को जो है ये फ़ूड ग्रेन्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं। आपका किसके द्वारा? फ़ूड कॉर्पोरेशन ऑफ़ इंडिया के द्वारा। अच्छा आप बताइए, फ़ूड कॉर्पोरेशन ऑफ़ इंडिया जो है, क्या ये स्टैट्यूटरी बॉडी है क्या? ठीक, और इस स्कीम के अंतर्गत वहीं पाँच किलो में तीन किलो गेहूँ गेहूँ, दो किलो जो राइस दिया जाएगा, और ये एडिशनल है। देखिए, इसको कंफ्यूज मत करना, ये वाली जो स्कीम चल रही है ना, प्रधान Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana, इसके अंतर्गत ये जो एडिशनल पाँच किलो दिया जा रहा है, एडिशनल किसके? नेशनल फ़ूड security एक्ट जो है ना ऑलरेडी जो चल रहा है उसके एडिशनल, ठीक। आपका इसमें जो है उत्तर प्रदेश जो है सबसे बड़ा जो है यहाँ पे इसका लाभार्थी है, हाईएस्ट एलोकेशन किया गया है आपका, ठीक, और एनएफएसए के अंतर्गत। और ऑटोमेशन यहाँ पे क्या है कि कई सारी जगह पे बायोमेट्रिक हम ले रहे हैं जो हाथ वाथ का फिंगरप्रिंट के जरिए, तो उससे क्या हुआ, करप्शन वरप्शन कम हुआ है, काफ़ी जो है फ़ायदा पहुंचा है जिनको पहुंचना चाहिए, ठीक। बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन हो गया, बेनिफिशियरी आ सकते हैं, फ्रॉडुलेंट जो होती थी धोखाधड़ी चोरी की घटनाएं जो है बहुत काफ़ी हद तक कम हुई हैं, देखिए ध्यान रखिएगा कम हुई हैं, ठीक, ख़त्म नहीं हुई हैं। और स्टेट जो है हंड्रेड परसेंट जो है पूरे ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर रहा है, तीस लाख जो है डुप्लीकेट और जो है सात लाख जो है जो डॉर्मेंट राशन कार्ड थे, निष्क्रिय थे, उन सबको जो है ख़त्म किया गया है। ऑटोमेशन होने की वजह से अस्सी हज़ार फ्रेम्स पर सेकेंड की जो है सेविंग काफ़ी करी है इन्होंने यहाँ पे, मतलब जो है ऑटोमेशन का काफ़ी फ़ायदा हुआ, तीन हज़ार करोड़ रुपया बचाया है अभी यूपी ने अपने। और इसमें जो है दक्षता बढ़ी है, परफॉर्मेंस का मूल्यांकन भी होता है अब, ठीक, दक्षता का संवर्धन हुआ है, परफॉर्मेंस का मूल्यांकन कर रहे हैं और प्रोएक्टिव आइडेंटिफिकेशन कर रहे हैं डिविएशन का। मान लीजिए आया अनाज के लिए जो है राशन शॉप पे बंटने के लिए, अब वहाँ तो बहुत सस्ता मिलता है ना, जैसे कि नेशनल फ़ूड security एक्ट के अंतर्गत राइस जो है आपका तीन रुपये मिलता है, दो रुपये में आपका वीट मिलता है, गेहूं मिलता है, ठीक, एक रुपये में आपका क्या मिलता है, मोटा अनाज मिलता है। तो आपके लिए आया राशन कार्ड हो, होता वैसे यही है थोड़ा बहुत अभी भी कि राशन में आया तीन रुपये का गेहूं और इसको मार्केट में अगर आप बेच दोगे तो अच्छे खासे दाम मिल जाते हैं, बीस तीस रुपये। तो ये वाली चीज़ है। तो इसका अभी भी जो है डिविएशन जो है पहले से ही इसको रोकने की पूरी कोशिश ऑटोमेशन के जरिए, ऑनलाइन बायोमेट्रिक इन सब के जरिए किया जा रहा है। नागरिकों को मिलने वाले लाभ को अगर देखा जाए तो अब जो राइट बेनिफिशियरी हैं, जो उचित लाभार्थी हैं, उनको जो है उचित क्वांटिटी में और राइट प्राइस पे ये चीज़ें मिल रही हैं। हेल्पलाइन दी गई है, मोबाइल एप्लीकेशन दी गई है कि भैया अपना फीडबैक बैक दो और उस पर जो है कार्रवाई हो अगर कोई जो है कोई कंप्लेंट है तो। और पोर्टेबिलिटी भी बेनिफिशियरी की करी गई है, जो one nation one ration card वाली बात है, ठीक। कोई मान लीजिए यूपी से चला गया महाराष्ट्र में तो वहाँ पे वो अपना अनाज ले सकता है, बच्चा कुचा जो है उसकी फैमिली भी यूपी में रहते हुए भी अनाज ले सकती है, ठीक है।
Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana जो है, ये स्कीम 26 मार्च 2020 से चालू करी गई थी। अपने यहाँ भारत में कब से लगा था पिछला वाला, पहला वाला लॉकडाउन जो नेशनल लेवल पे था, 23 मार्च से था कि 25 मार्च से था, एक बार बताइएगा। तो मोदी जी ने लॉन्च करी थी और इसमें यही था कि खाद्य सुरक्षा जो है लोगों की मेंटेन रखनी है, वेलफेयर इनिशिएटिव करना था इसके अंतर्गत कल्याणकारी जो है, ताकि जो पहले कोविड नाइन्टीन नेशनल जो लॉकडाउन हुआ था उस, उस पेंडेमिक से लोगों को जो है परेशानी ना हो। ये स्कीम वैसे शुरुआती में, शुरुआत में तो अप्रैल जून, अप्रैल से जून 2020 तक थी, और लेकिन अब इसको बढ़ाया गया है। और ये एक तरीके की खाद्य सुरक्षा कल्याण योजना है। प्रोग्राम को जो है ऑपरेट कौन करता है, डिपार्टमेंट जो है आपका फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक, जो कि ministry of consumer affair food and public distribution के अंतर्गत आता है। इस स्कीम के अंतर्गत जो एम है वो यही है, जो सबसे करीब हमारे यहाँ जो भारत के सिटीजन्स हैं उनको जो है ग्रेन खाद्य पहुंचाना है आपका पीडीएस के जरिए, यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के जरिए, ठीक, सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत इसको जो है देना है, ठीक है। और किसको देना है, जो भी प्राथमिकता वाले परिवार हैं, जो गरीब हैं, उनके राशन कार्ड होल्डर्स हैं, और जिनको जो है अंत्योदय अन्न योजना, ये जो मतलब पुअरेस्ट ऑफ द पुअर जो होते हैं उनके लिए है अंत्योदय अन्न योजना। बताइए इसमें कितना दिया जाता है, 30 किलो दिया जाता है कि 35 किलो दिया जाता है, ठीक है, बताइए इसको। और Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana जो है 5 किलो राइस में दिया जाता है और 1 किलो जो है दाल दिया जाता है, दाल याद रखना राशन कार्ड पर। और ये दुनिया की सबसे बड़ी कल्याण वाली स्कीम है, लार्जेस्ट फूड security प्रोग्राम है पूरी दुनिया में, ध्यान रखना, ठीक। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है आरबीआई द्वारा जो है एक खुदरा प्रत्यक्ष योजना लाई गई है, Retail Direct Scheme लाई गई। अब देखो हो क्या रहा है, आप लोगों ने सुना होगा कि रेपो रेट होता है, रिवर्स रेपो रेट होता है, उसमें क्या होता है कि जो बैंकों के पास जो गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज होती हैं, सिक्योरिटीज का मतलब वो सब नहीं है सुरक्षा उच्छा वाला, यहाँ पे जो है गवर्नमेंट के बॉन्ड इंस्ट्रूमेंट होता है, ठीक। बॉन्ड क्या होता है कि भैया एक पर्चा दिया गया, उसमें कहा गया कि भैया फला फला रुपया दिया जाएगा आपको एक साल के बाद और इतने फला फला जो है ब्याज के साथ। तो इसमें टाइम बताया गया, वैल्यू बताई गई और ब्याज बताया गया। ब्याज को इसमें जो है आपका कूपन रेट बोलते हैं, डिस्काउंट बोलेंगे। अगर मान लीजिए इस पर लिखा है आपका सौ रुपये और अभी दे रहे हैं अगर नब्बे रुपये का, तो दस रुपये का जो है डिस्काउंट है एक तरीके से। तो ये वाली चीज़ है। तो ये बॉन्ड जो होते हैं इनको अगर गवर्नमेंट के द्वारा दिया जा रहा है तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज भी बोल देते हैं और इसको जिल्ट बॉन्ड भी बोल देंगे, जिल्ट सिक्योरिटीज भी बोल देंगे। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये रिवर्स रेपो, रेपो में क्या होता था कि बैंकों से जो है क्या करता है आरबीआई कि मनी सप्लाई को घटाता है या बढ़ाता है economy में। तो बैंकों से कहेगा कि रिवर्स रेपो के अंतर्गत या फिर रेपो के अंतर्गत क्या है कि तुम मुझे जो है वो दो, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज जो दो जो मैंने तुमको दे रखी थी और हम तुमको पैसा देंगे लोन के तरीके से, ठीक। तो उससे क्या होगा कि पैसा दे रहे हैं तो पैसा के जो सप्लाई है, मनी जो सप्लाई है वो बढ़ रही है आप, आपकी जो है। लेकिन रिवर्स रेपो में क्या हो जाता है कि वहीं जो है वो कहता है जो है आरबीआई कि बैंकों से कि तुम मुझसे गवर्नमेंट सिक्योरिटीज लो और मुझे पैसे वापस करो, तो इससे क्या होता है, मनी सप्लाई घटती है। तो उसी तरीके से अब क्या कर रहा है आरबीआई, आरबीआई कह रहा है कि रिटेल यानी खुदरा, यानी कि हमारे आप जैसे जो लोग हैं जो बैंकों के अलावा या फिर जो कई बड़े-बड़े म्यूचुअल फंड्स हैं उसमें नहीं जाएंगे, तो उन लोग के अलावा जो है हम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज डायरेक्ट प्रत्यक्ष रूप से जो है हमारे जैसे छोटे रिटेल इन्वेस्टर्स को बेचेंगे, ठीक, ताकि जो है थोड़ा सा लोगों को जो है डिपेंडेंट ना रहना पड़े, स्वतंत्र होके वो जो है वो भी बॉन्ड रख सकते हैं। बॉन्ड बहुत ही सेफ जो है एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होता है, ध्यान रखिएगा, सेफ इंस्ट्रूमेंट होता है, इसमें मार्केट लिंक्ड नहीं होता है। और बॉन्ड का मतलब होता है ऋण। अगर आरबीआई ने हमको बॉन्ड दिया, हमने उसको पैसे दिए, तो वो उतना फिर ब्याज सहित हमको वापस करेगा ही करेगा, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हैं। अभी आरबीआई ने ये अनाउंस किया, RBI Retail Direct Scheme, इसमें बॉन्ड वॉन्ड बेचेगा, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज बेचेगा, और हमारे से छोटे रिटेल इन्वेस्टर्स इसको डायरेक्टली आरबीआई से खरीद सकेंगे। ये वाली बात करी गई है, मतलब इंडिविजुअल्स, ठीक, फैसिलिटी है। जिल्ट अकाउंट अपना खोलो, RDG account, retail direct gilt account खोलिए और उसके थ्रू आप खरीद सकते हैं ईटीएफ और म्यूचुअल फंड और ये जो सिक्योरिटीज वाली जो चीजें होती थी आपकी खरीद और फरोख्त मतलब बेच दोनों ही सकते हो, ठीक। मान लीजिए आपने डायरेक्ट आरबीआई से खरीदा और उसके बाद आप चाहो तो सेकेंडरी मार्केट में भी उसको बेच भी सकते हो, वहां पे खरीद भी सकते हो, डायरेक्टली भी खरीद सकते हो और सेकेंडरी मार्केट में एक बार आ गया बॉन्ड तो उसको खरीद फरोख्त भी वहां पे भी की जा सकती है। बस आरडीजी अकाउंट होना चाहिए, ऑनलाइन पोर्टल है, इसी के लिए बनाया गया है। और इसमें जो है आपका ऑनलाइन पोर्टल पे रजिस्टर कर लेगा यूजर अपने आप को, प्राइमरी इशू मतलब डायरेक्टली आरबीआई से पहली बार खरीद सकता है और उसके बाद फिर आपका जो है सेकेंडरी मार्केट में खरीद फरोख्त भी कर सकता है, ठीक। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज इंडिविजुअल के द्वारा रहेगा, आप खरीद सकते हैं, ये चीज़ है। और अच्छा, इंडिविजुअल के द्वारा डायरेक्टली आरबीआई को क्या बेच सकते हैं, ये क्या, ये बताइए? नहीं, वहाँ सेकेंडरी मार्केट में बेच सकते हैं, ये चीज़ है। आरबीआई जो है इसमें डेमोक्रेटाइज करना चाहता है, बैंकों और म्यूचुअल फंड के जो मैनेजर हैं बड़े-बड़े, उसके अलावा रिटेल इन्वेस्टर्स को भी ला सकता है। तो अब ये बताइए, क्या आरबीआई, ये वैसे जो है एक डाउट है कि आरबीआई क्या जैसे बैंकों से रिवर्स रेपो, रेपो का रेट का जो पॉलिसी रेट का जो है यूज करता है मनी सप्लाई को कम ज़्यादा करने के लिए, क्या वो इनसे भी मांग सकता है क्या कि वापस लाओ जरा हमारा बॉन्ड? तो ये जरा आप लोग को डाउट जो है एक बार ढूंढिए, थोड़ा सा टफ डाउट है लेकिन ढूंढेंगे तो मिल जाएगा। इस, इस स्कीम के अंतर्गत क्या है, जो रिटेल इन्वेस्टर है वो गवर्नमेंट की सिक्योरिटी, ट्रेजरी बिल, ठीक, ट्रेजरी बिल होता है, ये क्या होता है आपका चार दिन का, सात दिन का, चौदह दिन का, सॉरी सात दिन का, चौदह दिन का, एक दिन का होता है, ठीक। ये और जो है आपका ये वाले बिल हो गए, ये एक साल के कम ही होते हैं, ध्यान रखना, एक सौ अस्सी इक्यानवे दिन के भी होते हैं।
और इसके अलावा जो है डेटेड बिल्स होते हैं, उनकी अवधि बताइए क्या होती है, डेटेड बिल्स, ठीक। गवर्नमेंट का जो है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज ले सकते हैं, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स भी ले सकते हैं, स्टेट लोन डेवलपमेंट लोन भी ले सकते हैं आप इंडिविजुअल्स, ये वाली बात कही गई है। पार्टिसिपेट कर सकता है अपना, खरीदो और फिर सेकेंडरी मार्केट में भी आप उसको बेच सकते हो, ठीक। ये एसजीबी क्या है, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड है, वो एक अलग से स्कीम है। उसमें क्या होता है, आप गोल्ड खरीदते नहीं हो गवर्नमेंट से, गवर्नमेंट आपको एक यूनिट जो है उसका रेट तय कर देगी, जैसे सैंतालीस सौ कुछ अभी आया हुआ है तो आपको तय कर देगी आप उसको ले लो, फिर आठ साल तक आप उसको रखो, गवर्नमेंट हर साल जितने पे भी जो भी खरीदा आपको उसका ढाई परसेंट का जो है आपको ब्याज भी देगा। और जो भी मान लीजिए गोल्ड का रेट बढ़ रहा है, जब आठ साल बाद मान लीजिए ये सात हजार रुपए का हो गया तो वो तो आपको मिलेगा ही। इसमें कोई फिजिकल गोल्ड नहीं दिया जाता है सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में, ध्यान रखना, ठीक। आपने यूनिट्स खरीदते हो, यूनिट्स ही आपको वापस मोनेटाइज करके आपको पैसे वापस आ जाएंगे। इसमें सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड एक अच्छी स्कीम है जिसमें कि कोई टीडीएस नहीं कटता, यानी कि टैक्स डिडक्ट नहीं होता है सोर्स पे, कोई भी कैपिटल गेन टैक्स नहीं लगता है। कैपिटल गेन टैक्स क्या होता है कमेंट करके बताइए। इसका महत्व तो देखिए यही है कि इंप्रूव कर रहा है, ईज ऑफ एक्शन एक्सेस कर रहा है कि एक्सेसिबिलिटी आसान हो, रिटेल इन्वेस्टर्स भी जो है आपका खरीदें गवर्नमेंट सिक्योरिटीज डायरेक्टली आरबीआई से, और प्राइमरी और सेकेंडरी मार्केट पे भी जाके उसको बेच खरीद सकते हैं। कितनी बार बता दिया, अब तो समझ में आ गया होगा। अब देखिए आरबीआई के रोल जो है यूपीएससी ने पीछे पूछे हैं कई बार, यहाँ पे कुछ है बताए भी गए हैं, सेंट्रल बैंक है और ये विनियमित करता है, आपका रेगुलेटरी बॉडी भी है, जो भी बैंक होते हैं उनको जो है रेगुलेट भी करता है बैंकिंग सिस्टम को, ठीक। कितना उसको जो है क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव मेजर्स होते हैं, इस पे मैंने एक ऑडियो भी बना रखा है बहुत बढ़िया, उसको मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी कर रखा है। क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव मेजर्स होते हैं बैंकों को जो है सुधारने के लिए, रेगुलेट करने के लिए। इंडियन रुपी का जो है सप्लाई पे देखता है, वही जो मनी की सप्लाई मैंने आप लोग बताया, उसका भी कई सारे वो होते हैं terminology, narrow money, broad money, M M zero, M one, M two, M three, M four. इस पे पिछली बार यूपीएससी ने क्वेश्चन भी इनडायरेक्टली पूछा था, ठीक है ना। बेसिक इतने स्ट्रॉन्ग कर लो कि इनडायरेक्टली पूछे तब भी आप लोग आसानी से कर लो। अच्छा, आरबीआई जो आता किस मंत्रालय के अंतर्गत है? मंत्रालय वित्त मंत्रालय के अंतर्गत, ठीक। 1935 में ये फाउंड हुआ था आपका कोलकाता में, ठीक। इसका जो है बाद में फिर इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था जब भारत आज़ाद हो गया उसके बाद, ठीक। और ये चीज़ है। अगला जो हमारा अब है सेक्शन है उसका नाम है कौन बनेगा आईएएस से। इसमें हम लोग प्रीलिम्स के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं इसको जो है हम लोग सब समझते हैं Tricks और मेथड्स के थ्रू कई सारे, ठीक। अच्छा, जो क्वेश्चन है आंसर राइटिंग वाला वो अभी दूंगा मैं आखिरी में। भीम यूपीआई से संबंधित कुछ यहाँ पे स्टेटमेंट दिए, कौन से गलत हैं बताना है। भीम यूपीआई जो होता है आपका, ये यूपीआई क्या है? यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस है। आप क्या है, आपने भीम की एप्लीकेशन कर ली, डाउनलोड कर ली, ठीक है, और फिर आपने जितने भी आपके अकाउंट है, मान लीजिए बैंक अकाउंट, चाहे आप एच डी एफ सी हो, एस बी आई हो, आई सी आई सी आई हो, कोई भी जितने भी हो, वो सब आप इस पे जो है अपना बना लो।
यूपीआई पे आ जाओ, तभी इसका नाम है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। और फिर इसी एप्लीकेशन के थ्रू आप इन सब बैंक को, ये सब बैंक आपके यहाँ पे आ गए, ये आपकी एप्लीकेशन है भीम की, और इसी से आप जो है पैसा जो है आप हर बैंक का आप अलग अलग आईडी बना सकते हो। ज़रूरी नहीं है अकाउंट नंबर इसमें कुछ नहीं देना पड़ता है। आप चाहे मोबाइल नंबर रख लो, अपना कुछ नाम रख लो, कुछ भी रख लो, ठीक। आखिरी में बस उसका वो चेंज वो करना पड़ता है। आखिरी में आपको जो है जैसे वाई बी एल हो गया, फ़ोन पे पे लगता है, ठीक, भीम पे भी जो है इसी तरीके यूपीआई करके कुछ लगता है। तो ये आप लगा दो, बस आप इससे जो है पैसा अकाउंट से जो एक आपने इन सब का यूनिक बना लिया होगा एड्रेस, उसी को दे दो, उसी से पैसा दे, भेज भी सकते हो। किसी से लेना है पैसा तो आप मान लीजिए एच डी एफ सी वाला आपने बता दिया जो भी यूनिक बनाया था, उसी का पैसा थ्रू यहाँ इस एप्लीकेशन के थ्रू आपके अकाउंट में डायरेक्टली चला भी जाएगा। ये यूपीआई की फंक्शनिंग है, वैल्यू एडिशन है, जो सारी चीज मैं बताता हूँ, ध्यान से सुनना, ठीक। अब देखो यहाँ पे क्या है कि भीम इंटरफेस जो मनी का है, भीम ऐप जो है इंडिया की डिजिटल पेमेंट एप्लीकेशन है, यूपीआई के जरिए काम करता है, जैसे मैंने बताया अभी। National payment corporation of India जो है इसको बनाया है। ये देखिए ये कंपनी है, कॉरपोरेशन जुड़ा हुआ निगम है ये, ठीक, कंपनी है, लेकिन इसको रेगुलेट कौन करता है? आरबीआई के द्वारा, सॉरी प्रमोटेड है, ध्यान रखना, ठीक। और जो है ये अभी क्या हुआ है कि जो वित्त वित्तीय जो हमारे मंत्री हैं और नेपाल के जो मंत्री हैं वित्तीय कॉर्पोरेट अफेयर्स के, उन लोगों ने मिलके इसको भीम यूपीआई को लॉन्च किया नेपाल में, ठीक। तो क्या स्टेटमेंट सही है? देखिए नेपाल वाला स्टेटमेंट है एकदम गलत, यहाँ पे तीसरा स्टेटमेंट गलत है और गलत ही पूछा गया, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, ठीक। एक्चुअली हम लोगों ने अभी भूटान में इसको लॉन्च किया है और भूटान से पहले सिंगापुर, भूटान दूसरा देश है जो भीम यूपीआई को यूज कर रहा है। तो पहला देश कौन था? सिंगापुर था भारत के अलावा, ठीक। और जो है इसमें मर्चेंट लोकेशन एनपीसीआई जो इंटरनेशनल पेमेंट लिमिटेड है, उसने जो है इसको लॉन्च कराने में मदद करी है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है वाइपर मिशन से संबंधित, इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट। वाइपर मिशन किससे संबंधित है तो ये पूछ सकता है, तो आपका जो है नासा संबंधित है, वैसे बता देता हूँ। ये कौन से ट्रू हैं कथन ये बताने। देखिए वाइपर का फुल फॉर्म जो है वो क्या है? Volatile invest investigating polar exploration rover, ठीक। अच्छा पोलर किस किसका मतलब इंडिया वो सॉरी अर्थ का, मून का, किसका, ठीक, ये अभी आगे देखेंगे। फर्स्ट रिसोर्स मैपिंग जो है मिशन होगा ये किसी और जो है आपका सेलेस्टियल बॉडी का रिसोर्स मैपिंग, यानी कि कोई संसाधन मानचित्र का मिशन जो है किसी अन्य खगोलीय पिंड या फिर सेलेस्टियल बॉडी का किया जाएगा। और नासा का ये कमर्शियल लूनर प्लेलोड सर्विस जो है वो ये प्रोवाइड कर रही है इसका लॉन्च व्हीकल और लैंडर। लॉन्च व्हीकल वो हो गया जो रॉकेट को ये उड़ाएगा, ठीक है, ये लॉन्च व्हीकल हो गया। और जो वहां पे जाके जो है पोल पे उतरेगा वो लैंडर हो जाएगा। और ये सौ दिन का मिशन है, ठीक। तो ये देखिए ये सारे ही स्टेटमेंट इसमें सही है। नासा ने इसको लॉन्च किया, volatile investigating polar exploration rover 2023 में इसको लॉन्च करेगा। अच्छा ये किस जो है खगोलीय जो बॉडी थी आपकी सेलेस्टियल बॉडी थी वो कौन सी बॉडी, ये तो यहाँ पे पता नहीं चला। और यहाँ पे क्वेश्चन भी पता नहीं चला कहाँ गया, एक सेकंड रुकिए देता हूँ अभी।
देखिए, आज का जो क्वेश्चन है वो है आपका 15 जुलाई question question number 60 daily UPSC main GS answer writing free practice है ये, ठीक। आप लोग ओनली UPSC वाले चैनल को ज्वाइन करके टेलीग्राम पे वहाँ पे अपने आंसर सबमिट कर सकते हैं, इवेल्युएट कर सकते हैं। क्वेश्चन साठवां जो आज है वो बहुत ही आसान है। आपसे ये पूछा गया है कि आपको लिखना है एक ब्रीफ नोट, किस पर? भारत की, जब से भारत स्वतंत्र हुआ तब से उसकी ओवरऑल रिफ्यूजी पॉलिसी से संबंधित, जिसमें तिब्बत आ जाएगा, बाकी जो भी शरणार्थी उसने ली हैं, कन्वेंशन ज्वाइन नहीं किया है, फिर भी उसने क्या क्या चीज़ें करी है। अभी रोहिंग्या का इशू हो रहा था, ठीक। फिर उसके बाद जो है कई सारे लोग जो यहाँ पर रह रहे हैं उनको सी ए ए के जरिए जो है उनको वीज़ा भी दिया जा रहा है, मतलब रहने का जो है सिटीजनशिप दी जा रही है। तो क्या पॉलिसी रही है, क्या इसको आप लोग निचोड़ कर ला पाओगे क्या? ये जो कला है, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन वहाँ पे UPSC पूछेगा। आपका ऐसा नहीं है कि जो बुक में जो दे रखा है बिल्कुल डायरेक्टली बोल लेगा, आपको वहाँ पे सोचने मजबूर करेगा। और आपने कितनी प्रैक्टिस करी है, कितना आपने वाइडली रीड किया है, कितना आपने एक दूसरे की कॉपियाँ चेक करी हैं, एवेल्युएट करी हैं, ये जरूरी है बहुत आपकी आंसर राइटिंग इंप्रूव करने के लिए। स्वतंत्रता के बाद से भारत की समग्र शरणार्थी नीति पर एक संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। और इसी के साथ में हम लोग का आज का सेशन खत्म होता है। अगर आप लोग को पसंद आया तो प्लीज़ लाइक बटन जरूर दबाइए और लाइक बटन तोड़िए और शेयर और सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए, ताकि हमारा जो मिशन है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का सिलेक्शन कराने का वो जो है पूरा हो सके। ठीक, मोटिवेशन करिए हम लोगों को लाइक करके और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करके जो हम लोग ये कार्य कर रहे हैं आप लोगों के लिए। ठीक, आप लोगों को फिर से बता दे रहा हूँ, EPFO का लास्ट के 45 दिन का क्रैश कोर्स हमारा आज से चालू हो रहा है। UPSC 2021 का जो है हमारा 25 जुलाई से जो है क्रैश पूरा पेड ग्रुप चालू होने आ रहा है। अगर आप लोगों को ज्वाइन करना है तो eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे आप लोग कॉल करके एडमिशन ले सकते हैं। तो चलिए फिर सुबह मिलते हैं कल 10 बजे, तब तक के लिए आप लोगों से लेते हैं अलविदा। ठीक, सुरक्षित रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे मातरम।